हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम जीएस का practice set 4 करने वाले हैं। इसमें हम प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं। ओके, इससे पहले मैंने आपको तीन प्रैक्टिस सेट सॉल्व करा दिए हैं और ये वो प्रैक्टिस सेट है जो 2020 में एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, ये जो प्रैक्टिस सेट है वो 24 दिसंबर 2020 का है, फर्स्ट शिफ्ट का। ठीक है ना, तो मैं 2017 से लेकर के आपको 2021 तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं सारे के सारे question paper solve कराने वाला हूं, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से बेहतर ढंग से कर सको। और आपको एक काम करना है, देखिए जो कभी-कभी मतलब शिकायत आ रही है, दो तीन जगह से मेरे पास मैसेज आ गए कि आपकी वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं जाता, तो यूट्यूब की तरफ से थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम है ये। ओके, आपको क्या करना है, आपको सपोर्ट करने के लिए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतलब लोगों तक ये वीडियोस पहुँचे, तो आपको ये करना है, जब भी आपके पास ये वीडियो जाए या आप जब भी वीडियो देखो तो आप कृपया करके वीडियो को शुरू से लेके एंड तक कंटिन्यूसली आपको देखना है, स्किप नहीं करना है। ठीक है, छोड़ कर के नहीं जाना है। वीडियो को आप शुरू से लेकर के एंड तक देखो, ठीक है, और लास्ट में वीडियो को लाइक करके जाना है। ओके, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, इतना आपको करना है। फिर जो है सभी पर धीरे-धीरे नोटिफिकेशन पहुंचने लग जाएंगे। ठीक है, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखना है। तो कृपया करके आप वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखें। ठीक है, बस इतना आपको करना है। ओके, तो बाकी मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराता रहूँगा और जितना मुझसे होगा मैं और चीज़ें आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस आए थे जीएस के। तो डायरेक्ट हम जीएस पर चलते हैं। जीएस के किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, चलिए ओके, यहां से स्टार्ट होता है आपका जीएस। जीएस का पहला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी की स्थापना वर्ष 1988 में एक गैर संवैधानिक निकाय के रूप में हुई थी। <clears throat> इसके बाद इसे डैश में संवैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया, यानी एक गैर संवैधानिक संस्था थी लेकिन बाद में संवैधानिक बनाया गया। कब बनाया गया? उन्नीस सौ बयानवे में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक मिठास प्रदाता या स्वीटनर है? तो सुक्रोज इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? तो बाजीराव द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जे के रोलिंग द्वारा नहीं लिखी गई है? तो ए विजार्ड ऑफ अर्थसी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय के कोलकाता का गठन उन्नीस सौ, सॉरी, सोलह सौ नब्बे में कलिकाता, गोविंदपुर और डैश नाम से तीन गांवों के एकीकरण से किया गया। तो क्या तीसरा नाम था सूता नूती, ठीक है। तो तीन गांव थे, उनको मिलाकर के एक मतलब कोलकाता का निर्माण किया गया, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कलिकाता, गोविंदपुर और सूता नूती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंचाई के भय से को डैश के नाम से जाना जाता है, एक्रोफोबिया, एक्रोफोबिया कहा जाता है। पूछ रहा है कि उन्नीस सॉरी पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2020 में सर्वश्रेष्ठ सिनेमेटोग्राफी के लिए किसको पुरस्कार दिया गया था? जय ओझा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संसद द्वारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू किया गया? तो ये हुआ 4 अगस्त 2009 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि सुषिरता और संधिशोध डैश को प्रभावित करता है, किसको? हड्डियों और जोड़ों को प्रभावित करता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के प्रारंभिक शब्द क्या है? तो संयुक्त राज्य के लिए संविधान, अच्छा ये कहाँ से लिए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, एन ऑटोबायोग्राफी टुवर्ड फ्रीडम किसने लिखी है? तो जवाहरलाल नेहरू, जवाहर जवाहरलाल नेहरू की पुस्तक है। नेक्स्ट है, 1913 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले गैर यूरोपीय व्यक्ति कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर सबसे पहले व्यक्ति थे। 1913 में इन्होंने नोबेल प्राइज जीता था। नेक्स्ट है, 1780 में डैश ने भारत में पहला अखबार द बंगाल गजट नाम से प्रकाशित किया। तो कौन सा नाम, क्या नाम था? जेम्स ऑगस्टस हिक्की, ठीक है। तो किसने किया था? जेम्स ऑगस्टस हिक्की, ठीक है। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे लंबा प्राकृतिक समुद्र तट कॉक्स बाजार में है, कहां पर? बांग्लादेश। नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है, 2005 में म्यांमार की राजधानी को स्थानांतरित की गई थी, तो नायपीडो में स्थानांतरित की गई। नेक्स्ट है, कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई योजना या क्लिप डैश राज्य में एक बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है, तेलंगाना की है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का डैश भाग आधिकारिक भाषा से संबंधित है, तो ये जो है यानी ये हो जाएगा आपका सातवां भाग, सॉरी सत्रहवां भाग, सत्रह।
नेक्स्ट है, जुलाई 2019 में निम्नलिखित में से कौन सा स्थल यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल था? तो ये जयपुर शहर, ये हो जाएगा। यहाँ से तो क्वेश्चन आपके पूछे ही जाते हैं हर एग्जाम में। नेक्स्ट है, सूरत की संधि अंग्रेजों और डैश के बीच हुई थी, तो रघुनाथ राव के बीच हुई थी सूरत की संधि। नेक्स्ट है, सुदर्शन झील मौर्यों के शासनकाल के दौरान डैश में निर्मित एक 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 जलधारा था गुजरात में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय हॉकी महासंघ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? 1925 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड अधिनियम वर्ष में लागू किया गया, तो उन्नीस सौ सतासी में लागू किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक पटियाला में नहीं है? तो गोविंदगढ़ का किला, ये पटियाला में नहीं है। नेक्स्ट है, श्योक, गिलगित और जास्कर डैश की सहायक नदियां हैं, सिंधु की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश हड्डियों की ह्यूमरस या रेडियस, उल्ना, कॉर्पेल्स और मेटाकॉर्पल्स शामिल है ऊपरी पैर उपांग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शॉनकॉन्ग की जातीय संस्कृति का हिस्सा है नागालैंड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने किस वर्ष अंग्रेजों द्वारा पारित रोलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था? तो 1919 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान कृष्ण के जीवन पर आधारित लोक संगीत रंगमंच का एक रूप है रासलीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक सूत्र सी है किसका? हीरे का, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने बयानवे अकादमी पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए ऑस्कर जीता? तो पैरासाइट इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने नवंबर 2019 में अपना पहला गुलाबी गेंद वाला दिन और रात का विकेट टेस्ट मैच डैश के विरुद्ध खेला था, बांग्लादेश के विरुद्ध। अगला क्वेश्चन है, मादा शेर और नर बाघ के शावकों को लाइगोन कहा जाता है, पिछले उसमें भी था ये क्वेश्चन। <clears throat> नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा प्रदान करता है, तो 21। नेक्स्ट है, बोरी बूट उलो अरुणाचल प्रदेश की एक जनजाति द्वारा मनाए जाने वाला त्यौहार है, तो निसी जनजाति द्वारा मनाए जाने वाला त्यौहार है। नेक्स्ट है, जनवरी 2020 में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 के लिए डैश को भारतीय क्रिकेट टीम का कप्तान घोषित किया गया था, तो हरमनप्रीत कौर को। चलिए अगला क्वेश्चन, मई 2019 में निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने माउंट एवरेस्ट पर 24वीं बार चढ़ाई का रिकॉर्ड बनाया? तो नेपालीज शेरपा। अगला क्वेश्चन है, कोडावा जनजाति द्वारा चावल की फसल की कटाई के समय मनाए जाने वाला त्योहार पुथरी त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनेमोफिली डैश के द्वारा होने वाले परागण को संदर्भित करता है, तो हवा के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पूंजीगत व्यय या व्यय के संबंध से नहीं है? तो लास्ट का आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस खमीर का उपयोग मादक पेय पदार्थों के निर्माण के लिए किया जाता है? तो सैक्रोमाइसिस, ठीक है, सेरेविजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन क्रिया के दौरान खमीर गैस उत्पन्न करता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन है, 1 अप्रैल 2020 से निम्नलिखित में से किस बैंक का विलय इंडियन बैंक में हुआ? तो इलाहाबाद बैंक का। नेक्स्ट है, ऑक्टोपस में कितने हृदय होते हैं? 3 हृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रा बनर्जी दिवाकरूनी द्वारा लिखित एक पुस्तक है जिसमें महाभारत के पुनर्-, पुनर्कल्पना की गई है। इसे पंचाली या द्रौपदी के दृष्टिकोण से कहा गया है, the palace of illusions, illusions, ठीक है। नेक्स्ट है, सेरेना विलियम्स ने वर्ष डैश में अपना प्रथम ग्रैंड स्लैम एकल खिताब जीता 1999 में। अगला है, एनीथिंग बट खामोश की जीवनी है किसकी? शत्रुघ्न सिन्हा। खामोश, शत्रुघ्न सिन्हा का डायलॉग है नहीं, खामोश, तो वहां से भी आप पकड़ सकते हो। नेक्स्ट है, फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की अवधारणा को डैश के बाद भारत सरकार द्वारा पहली बार घोषित किया गया था, हरित क्रांति के दौरान। नेक्स्ट है, 1613 में मुगल सम्राट डैश ने इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में अपना कारखाना स्थापित करने की अनुमति दी थी, तो जहांगीर ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह पर ओजोन की परत लगभग कितनी मोटी होती है? 3 एम एम, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये थे हमारे पास 50 क्वेश्चन जीएस के, ठीक है। तो इसी तरह से मैं आपको 2017 से 2021 तक जितने भी question paper हुए हैं stenographer के, वो सारे के सारे सॉल्व कराऊंगा। आपको वीडियो को पूरा देखना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.